डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का CITY Montessori School Siwan के इस यूट्यूब चैनल पर आज के बायोलॉजी क्लास में, जिसमें हम चर्चा करेंगे Bulk Transport का। देखो, Bulk Transport जो है वो कोशिका झिल्ली जिसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं, तो सेल मेम्ब्रेन से होकर लार्ज क्वांटिटी में फूड पार्टिकल्स और दूसरे भी कुछ मटेरियल्स के ट्रांसपोर्ट का एक मोड होता है। इसमें बात करेंगे तो केमिकल स्टिमुलेशन भी इन्वॉल्व होता है और साथ ही साथ इसके अलावा जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसका फोल्डिंग और फ्यूजन भी होता है ताकि वेसिकल्स प्रोड्यूस हो सकें, जिनको कि हम लोग कैरियर वेसिकल्स भी कहते हैं। ये दोनों तरफ में होता है, अंदर की तरफ में भी होता है और बाहर की तरफ में भी होता है। लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो अपने फूड को, भोजन को जो है बड़े आकार वाले मॉलिक्यूल्स के रूप में बक में लेते हैं, जो कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर सकता है, मतलब कि पार नहीं कर सकता है। अब क्या होता है कि ये जो मॉलिक्यूल्स हैं वो दो प्रक्रियाओं से ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, एक का नाम है एक्सोसाइटोसिस और दूसरे का नाम है इंडोसाइटोसिस। अब देखते हैं कि एक्सोसाइटोसिस क्या होता है। एक्सोसाइटोसिस को हालांकि हम लोग सेल वोमिटिंग भी कहते हैं और एक्सोसाइटोसिस का डेफिनेशन बताना होगा तो हम बता सकते हैं कि exocytosis is the process of expulsion of materials from the cell with the help of carrier vesicles called exocytotic vesicles. इसका मतलब ये हुआ कि एक्सोसाइटोसिस जो होता है वो कैरियर वेसिकल्स, जिसको कि हम लोग एक्सोसाइटोसिक, एक्सोसाइटोटिक वेसिकल्स कहते हैं, उसके मदद से सेल से मटेरियल्स को बाहर निकालने का प्रोसेस होता है। और ये जो होता है वो सिक्रीटरी और एक्सक्रेटरी सेलों के अंदर में काफी कॉमन होता है, आम होता है। देखो, ये जो सिक्रीटरी या फिर एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट्स होते हैं वो सभी एक्सक्रेटरी और सिक्रीटरी प्रोडक्ट जो होते हैं वो वेसिकल्स के अंदर में गोल्जी एपरेटस, जिसको कि मैंने पहले ही पढ़ा दिया हुआ है और एक बार फिर से मैं आप लोगों को बाद में भी बताऊंगा, तो वो गोल्जी एपरेटस नाम के एक सेल ऑर्गेनेल के द्वारा वेसिकल्स के अंदर में इन सभी सिक्रीटरी और एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट को पैक कर दिया जाता है और उसको जो है बाहर की तरफ में पास कर दिया जाता है, जो कि बाद में क्या होता है कि सेल के मेम्ब्रेन से कांटेक्ट में आता है, संपर्क में आता है, और फिर संपर्क में आने के बाद से क्या होता है कि वो वेसिकल जिसके अंदर में कि ये सब वेस्ट मटेरियल्स पैक्ड हैं, वो सब क्या होते हैं कि चूंकि ये जो वेसिकल्स होता है वो सेल से कंटेक्ट, सेल मेम्ब्रेन के कंटेक्ट में आते ही फ्यूज होने लगता है, और फ्यूज होने के बाद से क्या होता है कि बर्स्ट हो जाता है, फट जाता है, और इस तरीके से उस वेसिकल्स के अंदर में जो भी एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट्स होता है वो सेल से बाहर की तरफ में रिलीज कर दिया जाता है, यानी कि रिलीज हो जाता है। ये देखो, एक्स, एक्सोसाइट्स जो हो, एक्सोसाइटोसिस जो होता है वो मटेरियल्स को, यानी कि जो वेस्ट मटेरियल होते हैं, उन सभी को सेल से बाहर निकालने के लिए, थ्रो आउट करने के लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। और साथ ही साथ जो है ये सेलुलर प्रोडक्ट्स जैसे कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स हो गए, हार्मोन्स हो गए, तो इन सभी को सिक्रीट करने के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट होता है। इसको मैं आप सभी को डायग्राम से भी समझा देता हूँ। जैसा कि देखो, जैसे कि ये जो है ये एक सेल हो गया, आप लोग इमेजिन कर लो कि ये जो है ये एक सेल हो गया। अब क्या होता है कि इसके अंदर में जो एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट्स हैं वो सभी क्या होते हैं कि गोल्जी एपरेटस के द्वारा एक वेसिकल्स के अंदर में पैक कर दिया जाता है। पैक करने के बाद से क्या होता है कि इसको जो है बाहर तरफ में पास किया जाता है और फिर जो है जैसे ही ये सेल मेम्ब्रेन के कांटेक्ट में आता है ये जो है उसके साथ फ्यूज हो जाता है। जैसे कि देखो यहाँ पर ये फ्यूज हो गया, यानी कि मिल गया सेल मेम्ब्रेन से, इधर भी सेल मेम्ब्रेन से मिल गया है। और फिर क्या होता है कि ये फट जाता है और इसके साथ में जितने भी इसके अंदर में जितने भी एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट्स होते हैं वो सारे के सारे जो है बाहर की तरफ में रिलीज कर दिए जाते हैं। तो इस तरीके से आप लोग देख पा रहे हो कि वेसिकल्स के माध्यम से जो है एक्सोसाइटोसिस नाम का एक प्रोसेस किया जा रहा है। अब जो दूसरा प्रोसेस है वो है इंडोसाइटोसिस। तो देखो इंडोसाइटोसिस के बारे में जो है मैं आप सभी को कल पढ़ाऊंगा इंडोसाइटोसिस, और साथ ही साथ जो है इसके अलग-अलग तरीके हैं, टाइप्स हैं, तो उन सभी को जैसे कि फेगोसाइटोसिस है या फिर पिनोसाइटोसिस है, तो इन सभी को जो है मैं आप सभी को कल पढ़ाऊंगा। सो आज के इस वीडियो लेक्चर को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you very much.